हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरा नमस्कार। आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है flavours tube में। तो आज हम आए हैं एक और नई इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ, और आज हम एक बहुत ही tasty, delicious और इंटरेस्टिंग हलवा हम बनाएंगे, और वो भी हरे मटर Green Peas के साथ। तो hare matar ka halwa आज हम बनाएंगे, तो बहुत ही tasty, delicious और मज़ेदार ये रेसिपी होगी। तो चलिए इसे बनाने का प्रोसेस हम स्टार्ट करते हैं। तो ये जो hare matar ka halwa हम बनाएंगे, तो इसके लिए इसका जो मेन इंग्रेडिएंट है हरे मटर, उन्हें हम सबसे पहले थोड़ा सा प्रिपेयर कर लेंगे। तो सबसे पहले आप एक ब्लेंडर जार में Green Peas हरे मटर आप ले लें। लगभग यहाँ हमने दो cup हरे मटर लिए हैं। इन्हें हम दरदरा हम ब्लेंड कर लेंगे, कोर्स पेस्ट हम इसका ग्राइंड करके हम बना लेंगे। फिर एक दूसरे फ्राइंग पैन में या कढ़ाई में हम Oil या Ghee वो हम ले लेंगे, और फिर हम इसमें डालेंगे चार से पाँच छोटी इलायची, chopped काजू, बादाम और किशमिश। इसे थोड़ी देर हम Oil में सौटे कर लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे जो दरदरा ब्लेंड जो पेस्ट हरे मटर का है वो हम इसमें डालेंगे, और इसे अच्छी तरह से हम फ्राई करेंगे। इसे लगभग पंद्रह से बीस मिनट के लिए कंटिन्यूअसली स्टर करते हुए। इसमें थोड़ा सा टेक्सचर लाने के लिए, थोड़ा सा बॉडी प्रोवाइड करने के लिए हम इसमें थोड़ी सी सूजी भी डालेंगे, ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी सूजी। तो इससे बहुत ही अच्छा टेक्सचर, बॉडी प्रोवाइड होता है हलवे को। तो थोड़ी सी सूजी डालकर इसे हम लगभग पंद्रह से बीस मिनट तक, बीस से पच्चीस मिनट हम इसे फ्राई करेंगे। तो लगभग पंद्रह से बीस मिनट फ्राई करने के बाद जो हरे मटर का जो कच्चा टेस्ट है वो चला जाता है और बहुत ही अच्छा ये फ्राई होकर रेडी हो जाता है। फिर हम इसमें डालेंगे दूध और Khoya, मावा जिसे कहते हैं। तो दूध और Khoya वो हम इसमें डालेंगे, और फिर दूध के रिड्यूस होने तक, कट जाने तक हम इसे और दस से बारह मिनट मीडियम फ्लेम पे हम इसे कंटिन्यूअसली स्टर करते हुए हम इसे कुक करेंगे। तो दूध एकदम रिड्यूस हो जाना चाहिए, एकदम कट जाना चाहिए, और एकदम जो मिक्सचर है वो लगभग ड्राई हो जाना चाहिए। ठीक है, तो इसमें लगभग दस से बारह मिनट लगेंगे। तो मीडियम फ्लेम पे हम इसे स्टर करते हुए हम इसे कुक करेंगे। लास्ट के सात से दस मिनट के फेज़ में हम इसमें डालेंगे चीनी। तो चीनी हमेशा लास्ट के फेज़ में डाला जाता है, तो लास्ट के सात से दस मिनट के फेज़ में हम इसमें चीनी डालेंगे और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करते हुए, मिलाते हुए हम इसे इसमें कुक करेंगे, इसे फ्राई करेंगे। तो चीनी एकदम इसमें मेल्ट हो जाएगा और एक बहुत ही शाइनी ग्लॉसी टेक्सचर इसमें आएगा। तो आखिर में जब हलवा अच्छी तरह से बन जाएगा तो जो Oil है, घी है, वो ऊज़ आउट करने लगेगा और चीनी मेल्ट होकर भी एक बहुत ही शाइनी ग्लॉसी टेक्सचर इसको देगा। तो चीनी डालने के बाद बस और सात से दस मिनट हम इसे स्टर करते हुए हम इसे कुक करेंगे और फिर हमारा जो Hare Matar ka halwa है वो एकदम बनकर रेडी हो जाएगा। तो दोस्तों, हमारा Hare Matar ka halwa एकदम बनकर रेडी हो गया है। तो इसे आप गर्मा गर्म सर्व करें। थोड़ा सा और इसके ऊपर Khoya और थोड़ा सा और chopped ड्राई फ्रूट्स आप इसके ऊपर स्प्रिंकल करके इसे आप सर्व करें और एंजॉय करें। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये जो रेसिपी है वो ज़रूर पसंद आई होगी और इसे आप अपने घर में ज़रूर ट्राई करेंगे। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल flavours tube को सब्सक्राइब करें और अपने फीडबैक्स, अपने सजेशंस नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। तो हम फिर मिलेंगे एक और नई इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।